नमस्कर दोस्तों स्वागत यापका फार्मारोक्स के यूट्यकस्टन चनल में तो आज के उड़ी लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्फ प्रॉब्लम और उसके सॉलिसन के बार में बात करेंगे जिसे कि या पर हम जो वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से आप पेसा आपको रो रोक नहीं पाते और तुरंत आपको यूरीन करने के लिए जाना पड़ता है बार-बार आपको पेसाब आता है और होता यह है कि जब आप पेसाब करते हैं उस वक्त आपको काफी ज़्यादा दर्द होता है और पेसाब करते समय जलन भी महसूस होती है फिर हम देखे तो पेसाब की थेली में सूझन है कि जब आप प्रॉपर अल्डरा साउंड कराते है और प्लेडर होता है हमारा कि जिसको मुत्रा से कहा चाता है वहाँ पे सूजन आ चुकी है और उसके करन आपको यह से भी प्रॉब्लेम्स जो वो कि जो अमरा ब्लेडर होता है वहाँ पे सूजन आ जाती है और सूजन के करन क्या होता है कि आपको आपको दर्द भी होता है कि जिसको हम Medical Times में जो एक टाइब की condition कहते है स्टैटिस की और simple Hindi में बोले तो मुत्रा से में शूजन हो गई है तो यहाँ पे होता है कि जो हम आगे वीडियो में discuss करने ही वाले हैं पर उसके करन यह होता यह है कि आप पेसाप को रोक नहीं पाते आपको तुरंत पेसाप करने जाना पड़ता है या फिर कपडों में पेसाप हो जाती है या फिर पेसाप यह वो जड़े आपको दर्द मैसस होता है या फिर उस दर हमें करते हैं अप्र सबस्काहर करते हैं प्र श्लीन हन करते हैं समय आपको काफ़ी दर्द लिए डर्द वहां फिर infection है एक टाइप का जिसके करण जो patient है उसको nausea vomiting भी हो सकती है मतलब कि उसको जी गब रा सकता है उल्टी जैसा वो feel करता है फिर कई बार यह होता है कि जो urine होता है उसका जो color है वो dark हो जाता है और urine के अंदर blood भी आ सकता है because क्या होता है कि जो bladder की जो अंदर की जो दिवाले होती है वहाँ पे damage होने के करण यह एक symptom develop हो सकता है कि वहाँ से blood आना फिर pus भी formation होता है जो pus जमा होती है और वो जो pus है वो आपके urine के साथ जो है आने लगती है तो उसके करण का होता है कि बार बार आपको पेशाप करने जाना पड़ता है urine की smell भी कई बार strong हो जाती है कुछ लोगों को fever देखने को मिलता है कि उनका जो body temperature है आप यहाँ पे touch करो तो थोड़ा सा जो बदन है जो सरीर है वो गरम मैसूस होता है तो यहाँ पे में वीडियो के मीच में आपको बताना चाहूंगा कि ऐसे ही आपको अलगलग बीमर्यों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है तो जो हम जो रीजन है वो है bacterial infection कि अगर कोई bacteria से आप संक्रमीत होते हैं जिसमें इक पीक में लिखा है इससे रीज़ यह प्रॉब्लेम हो सकती है फिर आप personal hygiene नहीं रखते हैं मतलब कि आप जो personal hygiene मतलब कि जो साफ सफ़ाई रखनी है वहाँ पे वह अच्छे से साफ सफ़ाई नहीं bacteria में जो bacteria enter होते है वो बाहर की और से ज्यादा enter हो सकते तो आप वहाँ पे साफ सफ़ाई नहीं रखते या फिर public toilet यूज़ करते कि जहाँ पे साफ सफ़ाई नहीं की जाती बहुती गंदे को अब्लिक toilet है तो उसके करण भी आपको वह infection वहाँ से लग सकता है फिर किसी की urinary infection की history है UTI की history रही है तो भी यह problem हो सकता है लेकि पास्ट में आपको किसी वितार का urine infection हुआ था जैसे कि आपको ureter में infection हुआ था आपको kidney stone हुआ था bladder में कोई पास में भी infection हुआ था prostate का कोई patient है या फिर kidney खराब हो रही है तो उसमें भी एक problem आगे जाके हो सकती है फिर जो pelvic एरिया होता है वहाँ पे आपने कोई radiation therapy ली थी तो especially MRI या फिर CT scan हुए है वो एरिया के काफी ज़्यादा मनल जो catheter होता है वो long time के लिए मानलों के use किया गया है तो भी यह problem हो सकता है फिर यहाँ पे जो हम देख रहे है कि जो catheter है वो especially bladder में ही insert किया जाता है urethra के through तो होता यह है कि जब यह catheter लंबे समय तक वहाँ पे रहता है तो मानलों के germs वगेरा वहाँ पे develop होते है बैक्टे वो सकता है कि जिसको हम cystitis कहते हैं तो यह होता है कि जो catheter जो फिर से में आपको दाता हो कि जो पेसाप की नली लगाई जती है बाहर से कि मानलों के किसी का operation हुआ है तो बाहर से एक tube लगाई जती है कि जिसको हम catheter कहते हैं तो next यह है कि अगर किसे को diabetes है कि जिनका diabetes तो है मल नहीं है कि सुगर लेवल काफी ज्यादा रहे तो यह जब आपका डायबीडिस मैनेज नहीं होता तो भी आपको यह प्रॉब्लेम होती है सिस्टाइडिस के रिलेटेड और आपको बार-बार पेसाप करने के लिए जाना पड़ता है फिर किसे को किड्नी स्टोन का प्रॉब्लेम रहा है तो उन लोगों के अंदर भी यह एक सिम्टम डावलाफ होता है सिस्टाइडिस का फिर अब समझते कि यह प्रॉब्लेम का निदान कैसे हो सकता है कैसे हम उसका पता लगा सकते कि सिस्टाइडिस है या किसी और प्रॉब्ल से पूछ चाहिता है एक पिजिकल किया जाता है या फिर अपने प्राब्लेम क्या हो रही है फिर blood and urine test कराना जलूरी है सिस्टाइडिस के अंदर ultra sound से आपको confirm पता चल जाता है कि exactly blader में कौनसी जगा पे सुजन हो रही है फिर x-ray भी किया जाता है blader का कि या पे जो हम यह peak देख रहे हैं उसमें आप देख सकते है कि जो blader है वहाँ पे सुजन देखने को मिल रही है तो यह भी कर सकते है फिर urine का culture test से पता चलता है कि कौनसे bacteria के करान कौनसी food के करान आपको यह problem हो रही है तो यहाँ पे मैं फिर से आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी ब्यूख है डिसीजन ट्रीटमेंट उसको आप जरूर से पर्चेस कर सकते हैं यह बुक को आडर करने के लिए आप हमें दिये गए नंबर पर वाट्सप कर सकते हैं जैसे आप यहाँ पर हम सिस्टाइडिस के बारे में सीख रहे हैं जैसे बहुत सारी बीमारियों के बारे में आप यह बुक के अंदर सीख पाएंगे वह भी एक कलर पूर डायाग्राम के साथ कि जो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके सभी जो चैप्टर से वह प्रॉपर कलर हैं पूरी बुक कलर में और पीछे आपको नॉट्स वगेरा भी लिखनी हो तो उसके लिए भी प्रॉपर जो है वो पेजिस वगेरा दिये गए है और डीटेल में आप यह बुक में से बीमारियों के बारे में सीख पाएंगे तो अब बात करती है कि यह प्राब्लेम को स्वाल कैसे किया जाए तो अरे एक प्राब्लेम का सॉल्यूशन होता है जैसे ही सिस्टैटिस का भी सॉल्यूशन है तो सबसे पहले अगर आपको इस तरह क्या प्राब्लेम होते है urine infection जैसे कि ये भी एक type का UTIE है तो पानी ज़्यदा पिना चाहिए तो kidneys को healthy रखने के लिए वैसे भी आपको पानी पिना ज़रूरी है तो यहाँ पे पानी पिना चाहिए 2-3 liter per day उसके अलावा जो coconut water है वो patient ले सकते हैं फिर जो cranberry का juice होता है वो आपको regularly लेना काफी ज़रूरी बन जाता है फिर personal hygiene के लिए आप यह सब जो antiseptic fluids जाता है जैसे कि datol है cellon हो गया apple का भी आता है antiseptic liquid तो वो नहाते वक्त आप use करे कि 2-3 बुन्द या फिर एक आदा टककन जितना उसमें डालके वो पानी से नहाँ या फिर जो आपका private part है उसको अच्छे से यह datol water से रोज clean करे कि जिससे इस तरह के problems ना हो फिर अब medicines के बाद करे तो allopathic के अंदर हम देखे सबसे पहले तो levofloxacin के जो tablet है वो सबसे पहले prescribe कि जाता है जिनका dose खासकर एक tablet दिन में एक या फिर दिन में दो बार होता है और दो dose के बीच में हमेशा 6 से लेकर 8 गंटे का time interval रखना जरूरी बनता है तो यहाँ पर मैं आपको फिर से बता दू कि यह जो हम देख रहे है वो medicine के option देख रहे है ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मैंने 10 medicine बताई तो 10 medicine जो वो prescribe की जाती है इसमें से कोई एक या दो ही prescribe की जाती है पर हम यहाँ पर option देख रहे हैं कि मालोगी किसी का leave ofloxacin से यह problem ठीक नहीं हो रहा तो उसका combination भी आता है ornidazol के साथ वो भी use किया जा सकता है फिर ornidazol and ofloxacin का भी combination में है तो जो dose है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर सभी medicines के जो dose है वो यहाँ पर मैंने mention किये हुए तो वो आप जरूर से देख सकते हैं फिर norfloxacin के साथ भी ornidazol का combination available है फिर phosphomycin का जो powder है वो भी prescribe किया जाता है कि जैसे हम glucose का powder लेते है ऐसे ही यह powder लेना है ते कि उसका जो sachet होता है वो आपको तोड़ना है और उसको एक glass जितने पानी के अंदर डालके अच्छे से mix करके उसको पीना रहता है फिर next हम देखे तो clevum 625 amoxyselene and potassium के जो tablet है वो भी prescribe किया जाते है अगर tablet से ठीक नहीं हो रहा तो patient को drip लगाई जाती है कि जिसके अंदर augmenting का injection डाला जाता है और IV में ही यह injection को लगाई जाता है मलब कि जब भी उसको लगाई जाए तो dilute करके IV drip के साथ लगाई जाता है फिर co trimoxyselol के tablets का option available है कि जैसे अब यहाँ पे हम देख रहे है फिर nitropruentine भी यहाँ एक option बदता है यह problem को स्वाल करने के लिए कि जिसका dose rate है खासकर एक tablet दिन में एक या दोबर हर आठ या बारा गंटे के time interval पे फिर cifadroxyl है यह अलोपेतिक में वो भी पिर scrape की जा सकती है sap exim का option बदता है जिसका एक famous brand यहाँ पे हम देख रहे है taxim फिर sept reaction का injection भी है कि जैसे augmenting injection हम देखा ऐसे ही है sept reaction की जो monosep उसका एक famous brand है वो भी patient को लगाया जाता है कि अगर दवाईयो से tablet से यह problem ठीक नहीं हो रहा है फिर lactagard का भी एक injection available है वो भी patient को लगाया जा सकता है और अगर ऐसा पता चलता है कि fungus के कारण यह problem हुई है तो combination में flukonazol भी प्रिस्क्रेप ही जाते है जैसे कि हम यहाँ पे हमने 1-12 तक antibiotics के option देखे और यह antifungal medication है तो वो जो 12 option थे लग लग उसमें से कोई एक और उसके साथ combination में यह flukonazol और flukonazol का dose क्याज रहता है कि विक में एक ही बार यह tablet जो प्रिस्क्रेप की जाती है flukonazol से भी नहीं अच्छा हो रहा तो antifungal में दूसरा option बनता है itrakonazol का फिर जो हमने आगे एक symptom देखा कि पेशाब बार बार आता है पेशाब रोक नहीं पाते और कई बार कपड़ों में ही पेशाब हो जाती है तो यह problem को solve करेगा यह flukonazol टाबलेट कि यह क्या करता है कि जो blader के जो muscles होते है उनको थोड़ा जो हो रिलेक्स रखता है कि जिससे पेशाब जो हो आप लंबे समय तक रोक पाते है कि जिसका डूस रहता एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार या फिर तीन बार फिर वहाँ पे externally लगाने के लिए कि आपका जो प्राइवेट पार्ट होता है वहाँ पे लगाने के लिए यह क्रीम आती है लुली को नाजल की कि जो पेशन दिन में दो या तीन बार लगा सकता है फिर यूरीन कई बार एसेडिक हो जाता है और उसके करन पेशाब करते वक्त जलन होती है तो जो जलन होती है वो प्राइवेट स्वाल करने के लिए अलका स्वाल का उप्सन बनता है कि जो पांच एमिल दिन में दो या तीन बार ले सकते हैं अगर उससे भी अच्छा नहीं होता तो चरक का अलका 5 सिरप करके आता है वो भी काफी अच्छा रिजल देता है तो ये भी एक उप्सन बनता है फिर हिमालिया का रिनल का का सिरप है वो भी 5 एमिल दिन में दो या तीन बार और हिमालिया की वी जल भी आते है कि जो वहाँ पे पूरुस हो या महिला अपने प्राइवेट पार्ट के एरिया में लगा सकते है फिर होमियोपेथी में भी उसका इलाज देखे कि अगर आपको एलोपेथी ट्राइ कर ले आयरोइदिक भी ट्राइ कर ले फिर भी ठीक नहीं हो रहा तो SBL के जो ड्रॉप्स आते है तो साइड में क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी देख सकते है और यहाँ पे जो राउंड दिया है वहाँ पे क्लिक करके मेरी चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर सकते है So good luck and all the best जो भी valuable suggestion है वो आप मुझे comment कर सकते है All the best